जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel J4Success में। आपको मालूम होना चाहिए कि पिछले वर्षों से आपके ctet एग्ज़ाम के पेपर का पैटर्न बिल्कुल ही बदल चुका है और जो पेपर का लेवल है वो काफ़ी टफ हो चुका है। इसलिए इम्पोर्टेंट आपको बात बता देना चाहता हूँ कि आपके जो सिलेबस के टॉपिक ही आपके एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं। अगर आपने कक्षा छः से लेकर आठ तक की एनसीईआरटी की किताबों में सोशल साइंस के टॉपिक अच्छे तरीके से कवर कर लिए और एनसीईआरटी के साथ अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को भी हल कर लिए तो आपको ctet एग्ज़ाम क्रैक करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आप टॉप करने वाले हैं, टेंशन मत लीजिए, अभी से अपनी तैयारी में जुट जाइए। हम आपके लिए लाए हैं ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर और इसी आधार पर आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर आपने अच्छे तरीके से तैयारी की होगी, चाहे ज्योग्राफी की, चाहे पॉलिटिकल साइंस की, चाहे हिस्ट्री की, तो आपको पता होना चाहिए कि हमने अपनी तैयारी कितनी लेवल तक की की है। तो इस वीडियो से आपके लेवल का भी पता चल जाएगा और आपकी तैयारी भी मजबूत हो जाएगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर सामाजिक विज्ञान का वीडियो रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर इकतीस से नब्बे तक होते हैं, तो क्वेश्चन नंबर हम इकतीस से शुरू करते हैं। क्वेश्चन इकतीस नंबर का है यहाँ पर, भारत में शरद ऋतु के संबंध में कथन यहाँ पर दिए गए हैं। तीन कथन है, ए, बी और सी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का यहाँ पर चयन करना है। यहाँ पर बात हो रही है भारत में शरद ऋतु की। किसकी बात हो रही है? भारत में शरद ऋतु की, अर्थात जाड़े वाले ऋतु की बात हो रही है। कथन एक दिया गया है कि इस मौसम को दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से भी जाना जाता है। आपको मालूम होना चाहिए दक्षिण पश्चिम मानसून गर्मी वाले मौसम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? गर्मी वाले मौसम को दक्षिण पश्चिम मानसून कहा जाता है। लेकिन यहाँ बात हो रही है भारत में शरद ऋतु की, तो ऑप्शन यहाँ पर जो कथन एक दिया गया है, कथन एक यहाँ पर कैसा होगा? गलत हो जाएगा। कथन दूसरा क्या कहता है कि इस मौसम में पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर से स्थल की ओर बहती है। यही बात आपकी गर्मी में लागू होती है। किसमें लागू होती है? गर्मी में लागू होती है। लेकिन यहाँ बात हो रही है शरद ऋतु की, तो ये भी कथन कैसा होगा? गलत होगा। और ऑप्शन मतलब कि तीसरा कथन कहता है कहता है कि यह मौसम मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है। नहीं, ये भी गलत हो जाएगा यहाँ पर। तो इस प्रकार से जो इसका राइट आंसर होगा, तो मतलब कि तीनों ही ऑप्शन यहाँ पर कैसे होंगे? गलत हो जाएंगे। अर्थात ऑप्शन नंबर चार ए बी सी सभी गलत हैं। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस क्या है इसको भी देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदियां सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती हैं? गंगा एवं ब्रह्मपुत्र या नर्मदा तापी, महानदी एवं गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी। राइट आंसर की अगर बात की जाएगी यहाँ पर तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर गंगा एवं ब्रह्मपुत्र। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र ऐसी नदियाँ हैं जो सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती हैं। सुंदरवन डेल्टा जो है आपका, ये है आपका पश्चिम बंगाल में है। सुंदरवन डेल्टा आपका पश्चिम बंगाल में है, बात आपको याद रखनी होगी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है तैंतीस। तैंतीस कहता है कि दिए गए लक्षण ए बी के आधार पर वायुमंडलीय परत की पहचान करनी है। यहाँ पर आपको अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाला उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। कथन दूसरा है कि इस परत में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। तो केवल कौन सी परत यहाँ पर होगी? क्षोभ मंडल होगी या समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल। तो राइट आंसर की अगर बात की जाएगी, अगर अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाला कोई भी उल्कापिंड है वो कैसा होता है? आने उस उस परत में आने पर ही जल जाता है और उस परत का ऊंचाई के साथ तापमान भी घटता है। तो वो परत आपकी होती है मध्य मंडल। कौन सी परत होती है? मध्य मंडल में उल्कापिंड जल जाते हैं और ऊंचाई के साथ तापमान भी घटता है। यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होगा? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका मध्य मंडल। अगर क्षोभ मंडल की बात की जाए तो क्षोभ मंडल को संवहन मंडल भी कहा जाता है। क्षोभ मंडल में मौसमी घटनाएं होती हैं जैसे कि वर्षा, तूफान, आंधी, इस प्रकार की जो घटनाएं होती हैं वो आपकी होती हैं क्षोभ मंडल में। अगर समताप मंडल की बात करें, समताप मंडल में इस प्रकार की कोई भी घटना नहीं होती है। वातावरण मतलब कि मतलब कि समान रहता है। वहाँ पर आपके जहाज उड़ते हैं, ठीक है, कहाँ उड़ते हैं? समताप मंडल में उड़ते हैं। समताप मंडल को ओजोन मंडल के नाम से भी जाना जाता है। और बात करें अगर बाह्य मंडल की, तो बाह्य मंडल का मतलब होता है, क्या मतलब होता है? बाह्य मंडल का मतलब होता है आपका आयन मंडल अथवा ताप मंडल भी इसे कहते हैं। किसको? बाह्य मंडल को ताप मंडल या आयन मंडल भी कहते हैं, जिसमें रेडियो तरंगे पाई जाती हैं। और इसके बाद एक होता है बहिर्मंडल। कैसा मंडल होता है? बहिर्मंडल और बाह्य मंडल, इन दोनों में अंतर पाया जाता है। बाह्य मंडल वह होता है जो मध्य मंडल के बाद आता है, जिसको आयन मंडल भी कहा जाता है, लेकिन बहिर्मंडल सबसे लास्ट वाला मंडल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, आपतन का संबंध किससे है? वायुदाब से है, मौसम संबंधित पवनों के साथ, या सूर्य ऊर्जा के साथ, या बहिर्मंडल और उसमें होने वाली गैसों के साथ। राइट आंसर की बात की जाएगी तो सौर ऊर्जा के साथ, सोलर एनर्जी इसका राइट आंसर हो जाएगा आपतन बिंदु का संबंध।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है पैंतीस। शंकुधारी वन, जो आपके शंकुधारी वन होते हैं ये किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? एक तरफ दिए गए हैं आपके वृक्ष और दूसरे तरफ दिए गए हैं मतलब कि उनके क्षेत्र कहाँ पर इस प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। जो आपके शंकुधारी वन होते हैं वो आपके पाए जाते हैं नरम काष्ठ वाले सदाबहार वृक्ष। तो इसका ऑप्शन होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन, एक का तीन यहाँ पर आपको ढूंढना है। तो एक का तीन ऑप्शन एक में नहीं है, ना ही यहाँ पर चार में है, तो ऑप्शन दो या सही होगा या तीन यहाँ पर सही होगा। तो आगे और पुष्टि इस ऑप्शन की करते हैं। भूमध्य जो सागरीय वनस्पति होती है वो आपकी कहाँ उगती है? वो उगती है महाद्वीप के दक्षिण पश्चिम किनारों पर। तो दक्षिण और पश्चिम वाला ऑप्शन आपको दिया गया है सबसे लास्ट में, मतलब कि बी का चार, बी का चार सिर्फ ऑप्शन नंबर आपके टू में दिया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा और इसी के हिसाब से आपको यहाँ पर मिलान करने हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है छत्तीस। छत्तीस कहता है कि दिए गए दोनों कथनों पर ध्यान दें और उचित विकल्प का चयन कीजिएगा। तो कथन एक कहता है कि सारा रेगिस्तान एक समय में पूर्णतया हरा भरा मैदान था। बिल्कुल सही कथन है, ये सही कथन की बात करता है। आपकी एनसीईआरटी किताब में एक रेगिस्तान नामक चैप्टर दिया गया है, उसमें ये बात पूरी की पूरी सत्य बताई गई है कि प्राचीन काल में, मतलब कि बहुत पुराने समय की बात यहाँ पर हो रही है कि सहारा रेगिस्तान एक समय में हरा भरा मैदान था। ठीक है, तो कथन दूसरा कहता है कि सहारा की गुफाओं से प्राप्त चित्र नदियाँ, मगर, हाथी, शेर, पशु तथा बकरियाँ दर्शाते हैं, मतलब कि उनके भी अवशेष वहाँ से मिले हैं आपके सहारा रेगिस्तान से। तो आपको ऑप्शन यहाँ पर बताने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों कैसे हो जाएंगे, दोनों ही राइट आंसर यहाँ पर हो जाएंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है सैंतीस। डॉल्फिन, डॉल्फिन के बारे में ए बी सी तीन कथन है, तो तीनों कथनों पर विचार करके आपको इसका क्या करना है, आंसर देना है। तो ऑप्शन मतलब कि कथन एक यहाँ पर कहता है कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के अलवण जल में डॉल्फिन पाई जाती है। डॉल्फिन एक प्रकार की मछली होती है जो कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के स्वच्छ जल में पाई जाती है। कैसे जल में पाई जाती है? स्वच्छ जल में पाई जाती है। तो एक कथन, एक कथन सही होगा। कथन भी कहता है कि डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार राज्य में अवस्थित है। जी हाँ, बिल्कुल अवस्थित है। डॉल्फिन अभ्यारण्य आपके बिहार राज्य में भी अवस्थित है। और कथन तीस मतलब कि कथन सी कहता है कि डॉल्फिन की उपस्थिति डॉल्फिन की उपस्थिति से जल की शुद्धता का पता चलता है, बिल्कुल पता चलता है। तो इस प्रकार से यहाँ तीनों ही कथन सही बात करते हैं, तो राइट आंसर होगा ए बी सी तीनों ही। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर अड़तीस। बायोगैस, बायोगैस से संबंधित क्वेश्चन है। बायोगैस अनिवार्य रूप से निम्न में से किन का मिश्रण है? जो आपकी बायोगैस होती है किन गैसों का मिश्रण होती है? मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड पहले ऑप्शन में दिया है, दूसरे में दिया है मीथेन और नाइट्रोजन, तीसरे में दिया है मीथेन और हाइड्रोजन, चौथे में दिया है मीथेन और हीलियम। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो आपकी बायोगैस होती है वो आपकी होती है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का मिश्रण। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है उनतालीस। उनतालीस क्या है कि संसाधन के बारे में कथन ए और बी यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर आपको समझ आ रहा होगा कि जो सोशल साइंस के सिलेबस का पैटर्न है उसमें बहुत सारे क्वेश्चन आपको कथन के रूप में दिए जाते हैं। कम से कम कभी-कभी चार कथन दिए जाते हैं, कभी-कभी दो या तीन। तो उनमें से आपको बताना है एक सही है या दूसरा वाला। इस प्रकार के कथन से संबंधित प्रश्न आपके लिए पूछे जाते हैं। जो क्वेश्चन यहाँ पर टाइप किए जाते हैं या उनकी जो मतलब कि जो लाइन टू लाइन क्वेश्चन यहाँ पर टाइप किए गए हैं वो आपकी एनसीईआरटी किताबों के आधार पर ही टाइप किए गए हैं। इन सभी प्रश्नों का मैं क्या कर चुका हूँ, मतलब कि निष्कर्ष निकाल चुका हूँ, किताबों से मैच भी कर चुका हूँ। इसलिए आपको बताता हूँ कि अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं ctet एग्ज़ाम में तो आपको एनसीईआरटी पढ़नी पड़ेगी। अगर आपको आप चाहते हो कि एनसीईआरटी की सर किताब मतलब कि सर क्लास लाइएगा, तो अगर आप कमेंट बॉक्स में कर कहते हो कि सर कम सर की आप एसएसटी की क्लास लाइए तो हम लाएंगे आपके लिए, आपके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस कहता है कि संसाधन के बारे में कथन ए और बी पर विचार कीजिएगा और सही उत्तर की सही उत्तर का चयन करना है। कथन ए कहता है कि सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता है। तो कोई संसाधन मतलब कि सभी संसाधन का आर्थिक मूल्य नहीं होता है, मतलब कि उनमें से कई संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, तो गलत होगा यहाँ पर। समय और प्रौद्योगिकी के दो महत्व दो महत्वपूर्ण कारक हैं जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर दे कर सकते हैं। समय मतलब कि टाइम, प्रौद्योगिकी मतलब टेक्नोलॉजी, ऐसे दो महत्वपूर्ण कारक हैं जो संसाधन को रूपांतरित या परिवर्तित कर देते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक, मतलब कि कथन बी सही है, ए गलत बी सही, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस क्या कहता है कि निम्न में से ऊर्जा के परंपरागत स्रोत के समूह की पहचान आपको करनी है। परंपरागत स्रोत वे होते हैं जिन्हें एक बार ख़त्म करने के बाद दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि ऐसे संसाधन जिन्हें पुनः प्राप्त या उत्पन्न नहीं किया जा सकता है, ऐसे संसाधन को परंपरागत या अनवीकरण संसाधन भी कहते हैं। इसके अंतर्गत आपके खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, ईंधन, पेट्रोलियम, जीवाश्म ईंधन, इस प्रकार के स्रोत आते हैं। तो आपको बताना है परंपरागत स्रोत समूह की पहचान यहाँ पर करनी है आपको। खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, ईंधन, कोयला, ईंधन, बायोगैस, जल विद्युत, भूतापीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, सौर ऊर्जा, जल विद्युत। तो राइट आंसर की अगर बात की जाएगी तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस और ईंधन, ये आपके परंपरागत स्रोत हैं। अगर कभी आपसे पूछ ले कि, कि सर बताइएगा कि अपरंपरागत स्रोत कौन-कौन से होते हैं, अपरंपरागत स्रोत वे होते हैं कौन कौन से स्रोत होते हैं? अपरंपरागत या गैर परंपरागत की बात भी कर लें तो वे नवीकरण संसाधन होते हैं जो नए प्रकार के हैं, जैसे जल ऊर्जा, पवन ऊर्जा, इस प्रकार के जल विद्युत, ठीक है, इस प्रकार के जो ऊर्जा के संसाधन होते हैं इन्हें समाप्त नहीं किया जा सकता, इन्हें बार बार उत्पन्न किया जा सकता है। तो ऐसे संसाधन आपके होते हैं नवीकरण या गैर परंपरागत संसाधन। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर इकतालीस। यहाँ पर क्वेश्चन है प्राकृतिक संसाधन के प्रकार और उनके वर्गीकरण के साथ मिलान कीजिएगा। एक तरफ आपके वर्गीकरण का आधार है, दूसरी तरफ है संसाधन के प्रकार। विकास का प्रयोग का स्तर वास्तविक और संभाव्य, ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए के साथ ए है यहाँ पर। उद्गम, जो उद्गम होते हैं क्या होते हैं आपके संसाधन का वर्गीकरण उद्गम के आधार और संसाधन के प्रकार होते हैं आपके जैव और अजैव। जैव संसाधन वे होते हैं जिनमें जीवन होता है, जैसे पेड़ पौधे, जीव जंतु, मनुष्य, ये कैसे संसाधन है? ये जैव संसाधन है। अगर अजैव संसाधन की बात करें तो वो निर्जीव संसाधन होते हैं, उनमें जीवन नहीं होता है। तो वितरण के आधार पर अगर संसाधन की बात करें तो ये सर्वव्यापक, मतलब कि सभी जगहों पर उपलब्ध होते हैं और कुछ स्थानिक भी होते हैं, मतलब कि किसी विशेष स्थान पर भी पाए जाते हैं। अगर भंडार की बात करें तो भंडार क्या होता है कि नवीकरण और अनवीकरण, जिसे हम अभी आपको बता चुके हैं। नवीकरण संसाधन क्या होते हैं और नवीकरण संसाधन क्या होते हैं। तो यहाँ पर मतलब कि मतलब कि सीधे सीधे यहाँ पर आंसर डायरेक्ट दे ही दिए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, एक के साथ एक, बी के साथ दूसरा, सी के साथ तीसरा, डी के साथ चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस कहता है कि कथन ए लगभग 1200 साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान बनने लगे। ये क्वेश्चन आपके घास वाले चैप्टर से पूछा गया है, जिसमें उत्तरी मतलब कि उत्तरी अमेरिका के जो मैदान है, घास के प्रेरीज हैं, स्टेपीज हैं, इस प्रकार के जो घास के मैदान होते हैं, वहीं से ये क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी पॉइंट से भी उठाए जाते हैं। इसलिए कहते हैं कि बार बार एनसीईआरटी का भी रिवीजन करते रहिए। तो कथन एक यहाँ पर कहता है कि लगभग बारह हज़ार साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास के मैदान बनने लगे, सही बात है। और कथन दूसरा कहता कि हिरण, बारहसिंगा, बकरी, भेड़ और मवेशी जैसे जानवरों की संख्या बढ़ी, लेकिन बड़ी थी संख्या, ये तो बात सही है, लेकिन स्पष्ट नहीं करता है। क्या नहीं करता है? स्पष्ट नहीं करता है। ए और बी दोनों सही है, ए और बी का कारण बी है, ए बी दोनों सही किंतु ए का कारण बी नहीं है, ये सही यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। दोनों सही है लेकिन किंतु ए का कारण बी नहीं है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस। पूरा स्थल, पूरा स्थल क्या होता है? पूरा स्थल ऐसे स्थान को कहा जाता है जिसमें किसी विशेष अवशेष मिलते हैं, मतलब कि प्राचीन, मतलब कि बहुत पुराने अवशेष मिलते हैं, तो उस स्थान को कहते हैं पूरा स्थल।
तो ऑप्शन एक यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर कथन एक दिया गया है। यहाँ पर वह स्थान जहाँ वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं, ये ज़मीन के ऊपर पाए जाते हैं, या ये केवल ज़मीन के अंदर ही पाए जाते हैं, या ये समुद्र और नदी के तल पर भी कभी नहीं पाए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पर वो आपका हो जाएगा, यहाँ पर क्या होगा, मतलब कि जो वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं वो कहाँ मिलते हैं, वह स्थान जहाँ वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। इसका जो बात होगी, जो पूरा स्थल होते हैं, पूरा स्थल उन स्थान को कहते हैं जहाँ पर किसी वस्तु के अवशेष मिलते हैं। ठीक है, अवशेष मिलेंगे उसी स्थान को कहेंगे पूरा स्थल। तो केवल एक ही यहाँ पर सही हो जाएगा और बाकी ऑप्शन यहाँ पर गलत हैं। ठीक, कैसे हैं, गलत हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है चौवालीस। चौवालीस क्या है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग बनाते थे, क्या बनाते थे, पत्थर की मोहरें। बिल्कुल पत्थर की मोहरें वो हड़प्पावासी बनाते थे और वहाँ पर खुदाई करने पर प्राप्त अवशेष में कई प्रकार की पत्थर की मोहरें, मुद्रांकन, बाट, इस प्रकार के मृदभांड, बहुत सारे अवशेष मिले हैं देखने को। पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र बिल्कुल नहीं मिले हैं, ये रॉन्ग है। यहाँ पर लोहे से बनी तकलियाँ, यहाँ पर एक बात आपको गौर करनी है, लोहे का प्रयोग हड़प्पा सभ्यता में कहीं नहीं किया गया है, तो लोहे का प्रयोग नहीं किया गया है, ये बात याद रखिएगा आप, लोहे का प्रयोग नहीं किया गया है, जबकि सोने का प्रयोग किया गया है, तांबा का प्रयोग किया गया है, कांसे का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो लोहे, लोहा का जो उपयोग है वो आपका वैदिक काल के बाद और महाजनपद काल में आपको देखने को मिलता है। और मगध काल में तो लोहे ने मगध को ही विस्तारित रूप देने का प्रयास किया था। ठीक है, तो लोहे, लोहे का प्रयोग यहाँ पर नहीं हुआ, ये बात याद रखनी पड़ेगी आपको। तो यहाँ पर सी को छोड़ दीजिए, सी किसमें है, इसमें भी आपका सी है, इसमें भी सी है, इसमें भी सी है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा केवल और केवल ऑप्शन नंबर टू, केवल ए तथा डी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस कहता है कि एक महापाषाण कब्र में दो कंकालों के अवशेष थे, इन दोनों में से महिला के कंकाल का अनुमान लगाने हेतु देखना होगा। क्या देखना होगा इतिहास को, इतिहासकार को? तो यहाँ पर ऑप्शन मतलब कि कथन है कि हड्डियों की संरचना देखनी होगी, या कंकालों के साथ मिले आभूषण, या कंकालों के आकार, कंकालों के साथ मिले खाना पकाने के बर्तन। तो अगर इसका राइट आंसर जानेंगे तो राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा केवल और केवल ए, मतलब कि हड्डियों की संरचना। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है छियालीस। छियालीस क्या कहता है कि प्रारंभिक काल से, प्रारंभिक काल से शुरू करके आरोही क्रम में निम्नलिखित को सजाइएगा। यहाँ पर आपको सजाना है, मतलब कि प्रारंभिक काल से आरोही क्रम में, मतलब कि शुरू में कौन आया, उसके बाद, उसके बाद, इस प्रकार से, ठीक, प्रारंभिक काल से, मतलब कि पहले क्या आया, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, इस प्रकार से आपको यहाँ पर बताना है। वेदों की रचना आपको मालूम होना चाहिए, जो वेद हैं ऋग्वैदिक काल और उत्तर उत्तर वैदिक काल, इसके दो भाग होते हैं वैदिक काल के। ऋग्वैदिक काल में क्या हुआ, यहाँ पर रचनाएं की गई थी वेदों की, ठीक है। ऋग्वैदिक काल का जो यहाँ पर लिख देते हैं आपके लिए ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक जिसकी समय सीमा आपको मालूम होनी चाहिए कितनी है, इसकी है पंद्रह सौ से पंद्रह सौ बीसी से एक हज़ार बीसी। कितनी है, एक हज़ार बीसी, ये है आपकी ऋग्वैदिक। अगर उत्तर वैदिक काल की बात करें, किसकी बात करें, उत्तर वैदिक काल की बात करें तो उसकी समय सीमा है एक हज़ार बीसी से छः सौ बीसी। कितनी है, एक हज़ार से छः सौ बीसी। ये भी इम्पोर्टेंट आपके लिए डेट है। तो सबसे पहले क्या हुआ था, वेदों की रचना हुई थी, उसके बाद महापाषाणों के निर्माण की शुरुआत हुई थी, उसके बाद इनाम गांव में कृषकों का निवास हुआ था। फिर चरक, चरक कौन थे, चरक एक आपके थे चिकित्सक, ठीक है, चिकित्सक कह सकते हैं उनको, और उन्होंने चरक संहिता लिखी है। तो ऑप्शन यहाँ पर एक सही आंसर हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर सैंतालीस। हाल के काल के अनुसार अवरोही क्रम, मतलब कि उल्टे में लिखना है। यहाँ पर आपको बताना है कि सबसे बाद में क्या हुआ, मतलब कि पुराने से क्या करना है, यहाँ पर नए से पुराने की तरफ, नए से पुराने की तरफ आपको यहाँ पर बताना है। तो सबसे नया इसमें क्या आपको देखने को मिलता है, तो आपको यहाँ पर जो सबसे नया देखने को मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन में लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहत सिक्के, उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत, अरिकामेडु पत्तन में संगम साहित्य की रचना की शुरुआत। तो यहाँ पर उल्टा आपको बताना, हाल के काल के अनुसार, हाल में क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ हाल में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी एक नंबर पे आएगा, ये हाल की घटना है। और इसके बाद की अगर बात करें तो संगम साहित्य आया था तो दक्षिण भारत में आपका लागू हुआ था, ठीक है, संगम साहित्य जिसे कहते हैं। तो यहाँ पर सी के सी डी पहले किसमें है, सी डी ऑप्शन नंबर इसमें भी है, चार में है और तीन में है, लेकिन एक दो का पत्ता यहाँ पर साफ हो जाएगा। यहाँ पर अनुमान आपको लग जाएगा कि आंसर तीन होगा या चार होगा। तो इसके बाद क्या हुआ था कि लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहत उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग, अगर पहले लोहे के प्रयोग की बढ़ोतरी हुई होगी उसके बाद ही तो उपमहाद्वीप में लोहा का शुरुआत हुआ होगा। तो इसके बाद क्या होगा, ए आएगा ना, ए आएगा ये वाला। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस क्या कहता है कि देखिएगा यहाँ पर कथन और अभिकथन, कथन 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 से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। बिल्कुल पैटर्न यहाँ पर चेंज है, क्वेश्चन काफ़ी आपको टफ लग रहे होंगे क्योंकि पैटर्न ही आयोग ने कुछ इस प्रकार से उसका चेंज ही कर डाला है।
आपको यहाँ पर मेहनत करने की ज़रूरत है। आपको मतलब कि सभी यूट्यूब पर जो टीचर आपको पढ़ाते हैं, मतलब कि आप वही कंटेंट पढ़िएगा जो आपके सिलेबस के अंतर्गत दिया गया है। किसी बाहरी टॉपिक को मत पढ़िएगा, जो एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है वही पढ़िएगा। और हम आपको बताते हैं प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा हल करने का प्रयास कीजिएगा और एन सी ई आर टी पर अपनी पकड़ अच्छी करिएगा, तभी आप अपने अच्छा स्कोर कर सकते हैं ctet एग्ज़ाम 2024 में। यह मेरा पूरा वादा है। अगर आपने इन टॉपिक पर अच्छे तरीके से क्या कर लिया, तैयार कर लिया, तो कोई दिक्कत नहीं आपको होने वाली है। ठीक, तो यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ते हैं, कथन वाला है। तो चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। बिल्कुल जो आपके चोल मंदिर थे, ठीक है, और धार्मिक जीवन सांस्कृतिक जीवन केंद्र थे, सही बात है ना। चोल कांस्य प्रतिमाएं देवी देवताओं की थीं और कुछ भक्तों की भी थी। जो भगवान की पूजा करते थे उन भक्तों की भी प्रतिमाओं के अवशेष मिले हैं इतिहासकार को। तो यहाँ पर बताना है कथन कैसे हैं, ठीक है। ए बी दोनों गलत हैं, गलत नहीं है, ठीक है, दोनों कैसे हैं यहाँ पर सही हैं, ठीक है। कैसे दोनों सही है, ए का सही स्पष्टीकरण है किंतु ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ये वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, दोनों सही हैं किंतु ए जो कथन कहता है वो सही स्पष्टीकरण भी नहीं है, ठीक। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर उनचास। उनचास भी कथन और कथन से संबंधित क्वेश्चन है। तो यहाँ पर है कि दिल्ली के सुल्तानों के समय तवारीख के लेखकों ने जन्म सिद्ध अधिकार और लिंग भेद के आधार, लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज बनाए रखने की सलाह दी। कैसी सलाह दी? बिल्कुल, उन्होंने जो दिल्ली के सुल्तान थे उन्होंने तवारीख के जो लेखक थे जन्म सिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित व्यवस्था बनाए रखने की सलाह दी थी, बिल्कुल दी थी। तो सही बात हो जाएगी यहाँ पर। एक कथन कैसा है, सही हो जाएगा। उनके विचारों से सारे लोग सहमत होते थे। यहाँ पर ये गलत है, उनके विचारों से सारे लोग सहमत नहीं थे, किसी को ये अच्छा नहीं लगा, किसी को अच्छा लगा। तो ऑप्शन जो कथन बी है ये कैसा है यहाँ पर गलत है। ए सही है लेकिन बी गलत है। तो यहाँ पर ये सही आंसर हो जाएगा, ए सही किंतु बी गलत। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर पचास। कथन ए कहता है कि रजिया ने अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया था। बिल्कुल भ्रम नहीं पैदा किया था। तो यहाँ पर ये ए वाला कथन कैसा होगा, गलत कथन हो जाएगा। और कथन बी की भी जांच करते हैं। यहाँ पर तवारीख के लेखक ने सामाजिक तथा लिंग भेद के आधार पर बनाकर यह तर्क दिया कि पुरुष स्त्रियों की तुलना में श्रेष्ठ होते हैं। पुरुष कैसे होते हैं, श्रेष्ठ होते हैं स्त्रियों की तुलना में, ये तो बात सही थी, ठीक है। तो कथन बी ही सही है यहाँ पर, ठीक है। तो कथन बी ही सही है, ए गलत है किंतु बी सही है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर इक्यावन अर्थात इक्यावन। कथन, ये भी कथन से संबंधित प्रश्न है। कई मतलब कि ज़्यादातर क्वेश्चन आपको कथन से ही संबंधित यहाँ पर दिख रहे हैं। कथन, कथन ए कहता है कि अकबर जहांगीर शाहजहां ने सुलह ए कुल मतलब कि सर्वत्र शांति के विचार को शासन का सिद्धांत बनाया। किसे किसे सिद्धांत बना बताया सॉरी बनाया? तो सर्वत्र शांति के विचार को क्या बनाया? सिद्धांत बना बनाया। किसने बनाया? अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने। यहाँ पर आपको बताना ये कैसा कथन है, ये सही है या गलत है। तो ये जो कथन है बिल्कुल कैसा है? सही कथन है। कैसा कथन है? बिल्कुल सही कथन है। और कथन दूसरा क्या कहता है कि विभिन्न धर्मों से जुड़े हुए व्यक्तियों के साथ विचार विमर्श से अकबर की समझ बनी। जो विद्वान धार्मिक रीति और मतांधता पर बल देते थे वे अक्सर कट्टर होते थे। ये भी बात सही है। अकबर की समझ मतलब कि अकबर ने क्या किया, बहुत सारे जो धर्म के लोग थे, विद्वान थे, उन उनको भी उनसे भी सीख ली, ठीक है। वे अक्सर कैसे होते थे? कट्टर होते थे। तो मतलब दोनों ही कथन यहाँ पर कैसे हैं? सही है और कारण भी एक दूसरे के हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर थ्री राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर फिफ्टी टू अर्थात बावन। कथन, ये भी कथन से संबंधित प्रश्न है। कथन ए, कथन बी। कथन ए है कि दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में श्रेणीबद्ध, कैसा श्रेणीबद्ध समाज ज़्यादा सरल हो गया था। दिल्ली के जो सुल्तान थे और मुगल, इन दोनों के बीच में कोई मतलब कि कोई श्रेणीबद्ध समाज ज़्यादा सरल नहीं हुआ था, बल्कि जनता को इनकी मार झेलनी पड़ी थी, ठीक। तो कथन दूसरा कहता है कि मतलब ये तो गलत हो गया, इसका पत्ता साफ, ठीक। तो कथन बी कहता है कि जनजातीय समाज जो था वो असमान वर्गों में विभाजित नहीं था, नहीं था, सही बात है ना। तो केवल बी ही सही है यहाँ पर, ए गलत किंतु बी सही। तो बावन का होगा यहाँ पर दो, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर तिरपन। तिरपन कहता है कि बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर ने मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया। बिल्कुल किया था। आपके जो बहादुर शाह जफर थे, ठीक है, ये मुगल बादशाह थे, इनको एक तरीके से अंतिम बादशाह कह सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था, इन्होंने अपना पूरा का पूरा समर्थन दिया था। जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था ये मेरठ से शुरू हुआ था दस मई से, ठीक है। और जो आपकी फौज की जो सेना थी, जो आंदोलनकारी थे, ठीक है, वो सुबह ही दिल्ली में पहुंच चुके थे, जहां बहादुर शाह जफर क्या करते थे, रहते थे। तो वहीं पर उनका समर्थन मिल गया और ये जो आंदोलन था भारी रूप ले लिया। तो कथन दूसरा कहता है कि बहादुर शाह जफर अठारह सौ सत्तावन के बगावत को समर्थन देने के फैसले ने स्थित रातों रात पीड़ित बगावतियों के पक्ष में बदल दी। बिल्कुल सही बात है, मतलब कि दोनों कथन यहाँ पर कैसे हैं, सही हैं, बिल्कुल कैसे हैं, सही हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा तिरपन क्वेश्चन का वो क्या होगा, यहाँ पर ए बी दोनों सही है, ए ने ए को सुनिश्चित किया, बिल्कुल सुनिश्चित किया। तो यहाँ पर कथन मतलब कि ऑप्शन नंबर तीन राइट हो जाएगा।
तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ गया है चौवन नंबर वाला। तो चौवन कहता कि औपनिवेशिक काल। आप कहोगे कि सर औपनिवेशिक काल क्या होता है, ये सभी लोग जानते हैं औपनिवेशिक काल क्या होता है, ठीक है। औपनिवेशिक काल उस काल को कहते हैं जब मतलब कि विदेशी लोग अपने इंडिया में आ गए थे और अपने मन के मुताबिक अपने इंडिया को बदलने का प्रयास किया, और मतलब कि उसी को कहते हैं औपनिवेशिक युग या औपनिवेशिक काल। जो औपनिवेशिक यहाँ पर बात हो रही है क्वेश्चन की, औपनिवेशिक काल के दौरान महिलाएं जो थीं, जो महिलाएं जाति एवं सुधार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है। रॉन्ग वाला यहाँ पर आपको विकल्प बताना है। ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन एक दिया गया है, कहता है कि पंडित रमाबाई ने पूना में एक विधवा मतलब कि विधवा गृह स्थापना की थी। बिल्कुल स्थापना की थी, सही बात है। यहाँ पर उन्होंने एक विधवा मतलब कि पुणे जो कि वर्तमान महाराष्ट्र में पड़ता है, पंडिता रमाबाई ने वहाँ एक विधवा गृह की स्थापना की थी। जो विधवा जो विधवा औरतें थीं उनके निवास के लिए उन्होंने एक, एक मतलब कि गृह मतलब कि मकान कह सकते हैं निर्माण करवाया था। तो ऑप्शन बी है आप, सॉरी ऑप्शन दूसरा यहाँ पर प्राचीन ग्रंथों के ज्ञान से सुधारकों को नए कानून बनाने में मदद मिली, बिल्कुल मदद मिली थी। ऑप्शन तीन कहता है कि विद्यासागर ने विधवा विवाह का सुझाव दिया, बिल्कुल पुनर्विवाह का सुझाव दिया था आपके जो विद्यासागर थे, ये भी बात सही है। प्रार्थना समाज ने केवल हिंदू ग्रंथों पर विचार विमर्श किया, बिल्कुल गलत बात है। जो प्रार्थना समाज था उसने केवल हिंदू पंथों या ग्रंथों पर विचार विमर्श नहीं किया, बल्कि सभी को समाहित करके उन्होंने अपने विचार प्रकट किए थे। तो यहाँ पर गलत आपको बताना था, तो इस प्रकार से गलत आंसर क्या होगा आपका, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर चौथा हो जाएगा। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर पचपन। तेलंगाना राज्य पहले भारत के किस राज्य का हिस्सा हुआ करता था? सभी को मालूम है जो आपका तेलंगाना है वो पहले आपका हुआ करता था आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश का हिस्सा। The state of Telangana was earliest part of which state of India, ठीक है, तो आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, अगला क्वेश्चन है आपका पॉलिटिकल साइंस से संबंधित, ठीक है। निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दिए दें और लोकतंत्र में संचार माध्यम की सही भूमिका का चयन आपको यहाँ पर करना है। क्या करना है, सही का चयन करना है। इसे समाचार के माध्यम से नागरिकों को सूचना पहुंचाई जाती है, बिल्कुल पहुंचाई जाती है। इसे विज्ञाप विज्ञापक के दृष्टिकोण को समाचार कार्यक्रमों के माध्यम से देनी चाहिए, बिल्कुल गलत है। किसके माध्यम से देनी चाहिए, यहाँ पर बात हो रही विज्ञापक के दृष्टिकोण को, तो गलत है ना यहाँ पर। सी कहता है इसे दृष्टिकोण की चर्चा करनी चाहिए, ये सही हो जाएगा, और ए भी यहाँ पर सही बात है। तो ए और सी कौन कौन से ऑप्शन में, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर तीन में यहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो सही आंसर हो जाएंगे केवल ए और सी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आ चुका है सत्तावन। निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञापन रूढ़िवादी चित्रण जेंडर स्टीरियोटाइप का उदाहरण नहीं है? नहीं वाला आपको बताना है, रूढ़िवादी विज्ञापन, ठीक है। तो विज्ञापन आपके पूछे जाते हैं इस प्रकार से क्वेश्चन भी एग्जाम में। तो ऑप्शन एक है स्पोर्ट्स जूते के विज्ञापन में एक लड़की फुटबॉल खेलती है। यहाँ पर अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करेंगे आप सभी लोग। चाय के विज्ञापन मतलब कि टीवी मान लीजिए आप एक प्रकार की टीवी आप देख रहे हो तो उसमें चाय का विज्ञापन आ गया, प्रचार आ गया, तो एक माँ का सुबह चाय बनाना बिल्कुल सही बात है। कैसी बात है? बिल्कुल सही बात है। अगर चाय का विज्ञापन होगा तो एक माँ क्या करेगी, सुबह चाय बनाएगी। तो तीसरा ऑप्शन क्या कहता है कि जो लिपस्टिक होती है, लिपस्टिक के विज्ञापन में एक महिला का मेकअप करना, जो औरतें होती हैं ना, सॉरी समझने का प्रयास यहाँ पर करेंगे आप, ठीक है। तो मतलब कि जो महिलाएं होती हैं वहाँ पर विज्ञापन की यहाँ पर बात हो रही है, लिपस्टिक के विज्ञापन की, जो महिलाएं क्या करेंगी वहाँ पर मेकअप करेंगी, ठीक है। तो ये भी बात सत्य है। गाड़ी, अगर गाड़ी का विज्ञापन करना, मान लीजिए जैसे कार का विज्ञापन करना है तो क्या होगा, तो एक महिला के प्रति द्वारा, मतलब जो उसका पति है, पति के द्वारा दफ्तर छोड़े जाएगा, उस कार को दिखाया जाएगा कि उस कार पर वो है उसकी पत्नी बैठी हुई है और पति चला रहा है, उसको ऑफिस तक छोड़ रहा है, तो इस प्रकार से गाड़ी की वो दिखाएगा विज्ञापन। तो यहाँ पर ये जो दो तीन चार ये कथन तो बिल्कुल सही है, लेकिन आपको उदाहरण गलत वाला बताना है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर अट्ठावन। अट्ठावन क्या कहता है कि दिए गए लक्षणों ए और वी के आधार पर महाद्वीप की महाद्वीप की आपको पहचान करनी है। तो यहाँ पर बताना है कि यह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप, आपको मालूम होना चाहिए विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप आपका कौन सा है, वो है आपका ऑस्ट्रेलिया। आगे भी पढ़ लेते हैं, छोटा जो पूरी तरह दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, बिल्कुल दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है आपका ऑस्ट्रेलिया। जो आपका ग्लोब होता है, ग्लोब को जो आपकी भूमध्य रेखा होती है जिसको विषुवत रेखा कहते हैं, ये दो भूभागों में बांटती है। ऊपर वाला जो क्षेत्र ये वाला है गोल वाला, जिसे कहते हैं उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाले को कहते हैं दक्षिणी गोलार्ध। जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है ये दक्षिणी गोलार्ध में पड़ता है आपका, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन आप यहाँ पर देखते हैं, इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। तो उनसठ क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, उनसठ नंबर का।
सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं तो क्या होता है? ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि बढ़ती जाती है। क्या होती? अवधि बढ़ती जाती है। तो ऑप्शन यहाँ पर दूसरा कहता है ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करने की अवधि घटती जाती, घटती नहीं है बल्कि बढ़ती है। ठीक, ग्रहों का आकार घटता है, ग्रहों का आकार कभी घटता नहीं है बल्कि जो ब्रह्मांड है ये विस्तारित हो रहा है, मतलब कि लगातार बढ़ रहा है। ऐसा कई सिद्धांतों में कहा गया है भूगोलवेत्ताओं के द्वारा, ये हम नहीं कह रहे हैं। ठीक, मतलब कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। तो यहाँ पर ये भी गलत हो गया, दूसरा, तीसरा, चौथा क्या कहता है, सूर्य के बहुत नज़दीक के ग्रह गैस और तरल पदार्थों से बने और सूर्य से बहुत दूर स्थित ग्रह चट्टानों से बने, ये गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर नज़र आ रहा होगा केवल केवल एक सही है, ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि बढ़ती जाती है। ठीक ना, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर साठ, साठ कहता है कि कल्पना करें यदि पृथ्वी अपने कक्षीय समतल की ओर झुकी नहीं होती है, झुकी नहीं होती, इमेजिन आपको करना है, अगर पृथ्वी ना झुकी होती तो क्या होता। प्रदीप्त जो वृत्त और देशांतर रेखा एक दूसरे से मिल जाती हैं, हाँ जी मिल जाती हैं, बिल्कुल मिल जाती हैं। प्रदीप्त वृत्त अक्षांशीय, अक्षांशीय नहीं मिलती जबकि देशांतरीय मिल जाती हैं। किसी क्षेत्र विशेष में कोई मौसमी परिवर्तन नहीं होता। कैसा परिवर्तन? यहाँ पर बात हो रही है मौसमी परिवर्तन नहीं होता, बिल्कुल सही बात है, नहीं होता अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी ना होती, परिवर्तन होता तो ये गलत। तो यहाँ पर ए सी सही हो जाएंगे, ऑप्शन ए और सी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर इकसठ। इकसठ क्या है देखिएगा इसको, भारत में ग्राम पंचायत कितने वर्षों के कार्यकाल के लिए चुना जाता है? जो गांव का प्रधान होता है उसे कितने वर्षों के लिए चुना जाता है, या शहर में उसको उसको कह सकते हैं चेयरमैन, वो चुना जाता है आपका पाँच वर्ष के लिए। कितने वर्षों के लिए? सिर्फ और सिर्फ फाइव ईयर्स, ठीक ना। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर बासठ। पुलिस थाने के प्रभारी का पदनाम क्या होता है? स्टेशन हाउस अफसर होता है, पुलिस अधीक्षक होता है, अफसर ऑन स्पेशल ड्यूटी होता है, या होम इंस्पेक्टर होता है। तो इसका जो राइट आंसर है ना, आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है। बिल्कुल सरल है ये इसका आंसर, ठीक। तो आपको इसमें कॉमन सेंस लगाकर इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ज़रूर ज़रूर आपको बताना है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर तिरसठ। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में लाए गए 2005 के संशोधन निम्नलिखित में से क्या मुहैया करवाया गया था?
अल्पसंख्यक समुदाय का धार्मिक धार्मिक विद्यालय खोलने, कोई नहीं विद्यालय विद्यालय की बात नहीं होगी यहाँ पर, ठीक ना। दो हज़ार जो पाँच का हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम था उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या किया गया था, हम यहाँ पर आपको बता देंगे डायरेक्ट ही, ठीक है। तो यहाँ पर किया गया था सिर्फ महिलाओं का पारिवारिक संपत्ति में बराबर हिस्सेदारी का अधिकार, ठीक। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, भारतीय संविधान का व्याख्या का अंतिम अर्थ निर्णायक किसे माना जाता है? ये सभी लोग जानते हैं, अर्थ निर्णायक जो अंत, अंतिम होता है वो होता है आपका न्यायपालिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी को निम्नलिखित में से कौन से समुदाय को न्याय दिलाने के लिए पारित किया गया था? ये ये आपका किया गया था आदिवासी और दलित समाज को न्याय दिलाने के लिए। ऑप्शन यहाँ पर तीन सही हो जाएगा। और छाछठ नंबर का क्वेश्चन है कि ऐसी राजनीतिक व्यवस्था जिसमें एक से ज़्यादा स्तर की सरकार हो तो उसे कहते हैं संघवाद। सभी लोग जानते हैं संघवाद कहते हैं। ये छोटे छोटे भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक। तो अगला क्वेश्चन था सड़सठ नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सी नीति सामाजिक न्याय को प्रोत्साहित करती है? सरकारी नौकरियों में सूचीगत दलित जाति के उम्मीदवारों को आरक्षण देना बिल्कुल सही बात है। न्यूनतम वेतन मेहनताना कानून पारित करना सही, मतलब कि दोनों यहाँ पर सही हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक। तो अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर अड़सठ अड़सठ नंबर का है, नई दिल्ली की वास्तुशैली की चर्चा में एक शिक्षक को केंद्रित करना चाहिए। क्या केंद्रित करना चाहिए? जो नई दिल्ली, मान लीजिए शिक्षक आपको सामाजिक विज्ञान पढ़ा रहे हैं बच्चों को, तो शिक्षक को यहाँ पर जो नई दिल्ली के बारे में वास्तुशैली है, वहाँ की किस प्रकार की वास्तुशैली है, आप बच्चों को किस प्रकार से समझाएंगे, तो यहाँ पर आपको बताना है। कैसे पर्यटक इमारतों को देखते हैं, कैसे इमारतें दूर से देखनी चाहिए, कोई मतलब नहीं। कैसे पर्यटक इमारतों को देखते हैं, इससे भी नहीं मतलब है। उसकी शैली पुरानी दिल्ली की शैली से कैसे श्रेष्ठ है, यहाँ पर तो कुछ दम लग रही है इस ऑप्शन में। अब चौथा भी पढ़ के देख लेते हैं, कैसे यह ब्रिटिश महत्ता और विस्मय का भाव पैदा करती है, तो ऑप्शन यहाँ पर चार वाला सही हो जाएगा, यहाँ पर ये वाला, ठीक। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, उनहत्तर, उनहत्तर क्या है, इतिहास शिक्षण का उद्देश्य केंद्रित होना चाहिए। भूतकाल में घटित क्या हुआ यह बताना, भूतकाल में कैसे घटित हुआ यह याद करना, याद करना, सिखाना, रटाना सब नेगेटिव पॉइंट दर्शाते हैं, कभी भी इसका राइट आंसर नहीं हो सकता, याद करना, सिखाना, रटाना, ठीक ना। तो अगला है ना, उन मुद्दों की पहचान करना जो वर्तमान में प्रासंगिक हैं, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे मुद्दों को बताइएगा जो वर्तमान में प्रासंगिक हैं, उनको बच्चे अधिक से अधिक समझने का प्रयास करते हैं। तो हम आपको यहीं तक क्वेश्चन बताएंगे, अगर हम सभी आपको नब्बे क्वेश्चन बता मतलब कि नब्बे तक बताएंगे तो यहाँ पर वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, जिसे आप देखना पसंद नहीं करेंगे, हम जानते हैं। तो यहीं तक आपके लिए वीडियो था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।